जब मैंने नया चैनल स्टार्ट किया तो फोर मंथ्स में सिर्फ 31 सब्सक्राइबर ही मुझे रिसीव हुआ। कुछ साल पहले जब मैंने चैनल स्टार्ट किया तो कुछ 100 व्यूज़ ही वीडियो पर आते थे और आज चैनल 68,500 सब्सक्राइबर को क्रॉस कर चुका है और मंथली सब्सक्राइबर 1500 प्लस हैं। मैंने वो तमाम चीज़ें ट्राई की जो कि मुझे YouTube से अवेलेबल होती थी या गूगल से अवेलेबल होती थी। एक एक वीडियो छान मारी और जितनी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर सकता था वो सारी कलेक्ट की और अपने चैनल पे अप्लाई की। आपको ये देखना होता है कि कौन सी एडवाइस आपके लिए काम कर रही है और कौन सी टिप आपके लिए काम नहीं कर रही है। इस वीडियो में मैं वो तमाम टेन स्टेप्स आपके साथ एक्सप्लेन करने वाला हूं जो कि हर चैनल की रिक्वायरमेंट होती है। वो तमाम स्टेप्स अपने चैनल पर अप्लाई जरूर करें। ये तमाम स्टेप्स एक हाई क्वालिटी चैनल बनाने में आपकी मदद करेंगे। इस वीडियो को आपने एंड तक जरूर देखना है क्योंकि इसमें मैं बताने वाला हूं कि कौन सा टाइम बेस्ट होता है आपको अपनी वीडियो पब्लिश करने के लिए। youtube channel जरूर सब्सक्राइब करें और फेसबुक पेज जरूर लाइक करें। मैं हूं Asfar, a digital marketer, project consultant and a commercial blogger. Video start करने से पहले अगर आपने मेरी पहली वीडियो नहीं देखी जो कि मैंने बनाई थी, एक चैनल को कैसे बनाया जाता है, किस मेथड के थ्रू वीडियोस बनाई जाती हैं और किन किन चीज़ों का आपने ख्याल रखना होता है वीडियोस और चैनल को मेंटेन करने के लिए, अगर आपने अभी तक नहीं देखी तो ऊपर डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक नजर आ रहा है, उसको जाकर सबसे पहले विजिट जरूर करें क्योंकि उसके बाद ही आपको ये तमाम बातें समझ आ सकेंगी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये जरूर बताता चलूँ कि इसमें बेसिक यूजर के बारे में इंफॉर्मेशन भी है और एडवांस यूजर के बारे में भी इंफॉर्मेशन दी जा रही है। मैं जिस चैनल की डिटेल्स आपके साथ शेयर कर रहा हूं, इस चैनल को मैनेज कर रहे हैं मुकर्रम। अगर ऑलरेडी आप YouTube पे काम कर रहे हैं और बहुत सारी चीजों के बारे में ऑलरेडी आपको इन्फॉर्मेशन है तो ये इस वीडियो का टाइम स्टैंप है, इसको जाकर गौर से पढ़ें। और अगर आप किसी स्पेशल चीज के बारे में इंफॉर्मेशन लेना चाह रहे हैं तो उसी टाइम पे जाकर आप वो सेक्शन वॉच कर सकते हैं। तो चलते हैं अपने स्टेप वन की तरफ। स्टेप वन में आपके चैनल का पेज आता है, यानी कि आपके चैनल का पेज जो डिफॉल्ट YouTube बना के देते हैं वो सिर्फ आपकी रिसेंट अपलोड्स ही मेंशन कर रहा होता है। सबसे पहले आपने उसको कस्टमाइज करना होता है। सबसे पहले इसमें आता है अबाउट टैब। अबाउट टैब में आप कुछ लाइन जरूर लिखें अपने चैनल के बारे में, क्योंकि जब नया यूजर आता है, जब आपको सब्सक्राइब करने वाला होता है, उसमें से कुछ यूजर ऐसे भी होते हैं जो जानना चाहते हैं कि आप किस टॉपिक पे काम कर रहे हैं या आपका उस टॉपिक से रिलेटेड एक्सपीरियंस क्या है, तो आपने अबाउट टैब को जरूर फिल करना है। उसके बाद चैनल एड, सबसे टॉप पे जो आपको बैनर नजर आ रहा होता है वो भी अपने चैनल से रिलेटेड होना चाहिए। उसके बाद प्रोफाइल पिक्चर पे आपने बहुत ज्यादा ध्यान रखना है, क्योंकि ये प्रोफाइल पिक्चर ही होती है जो कि जब आप किसी चैनल पर कमेंट करते हैं तो वहां भी नजर आ रही होती है, तो इसको आपने बहुत ध्यान से सिलेक्ट करके प्लेस करना होता है। जब आप अपना चैनल का पेज कस्टमाइज कर रहे होंगे तो उसमें अपने चैनल का एक ट्रेलर ज़रूर बनाना है जो कि आपके चैनल को एक्सप्लेन कर रहा होगा, क्योंकि जब भी विजिटर आपके चैनल पे आता है, जब वो किसी स्पेसिफिक चीज़ के बारे में दोबारा इन्फॉर्मेशन लेना चाहता है तो आपके चैनल के मेन पेज पे आ जाता है। तो वो तमाम चीज़ें जो आपके लिए बेस्ट परफॉर्म कर रही हैं वो आपके चैनल के मेन पेज पे होनी चाहिए, जिसमें आपके रिसेंट अपलोड तो होनी ही चाहिए, उसके अलावा टॉप परफॉर्मिंग वीडियोज और अगर आपने प्लेलिस्ट भी बना रखी है तो वो भी प्लेस आपके चैनल के मेन पेज पे होनी चाहिए। चैनल आर्ट अगर आपको नहीं बनाना आता तो आप कैनवा और स्नैपा के प्लेटफॉर्म पे जाकर भी दिए हुए टेम्पलेट को अपने चैनल आर्ट बना सकते हैं। स्टेप टू में हम बात करते हैं कि अपनी वीडियोस का टाइटल कैसे सेलेक्ट करना होता है। सबसे पहले आप सेलेक्ट करते हैं कोई भी टॉपिक जो कि आपके चैनल से रेलिवेंट होना चाहिए। उसके बाद आप YouTube में सर्च करते हैं उस वर्ड को। सपोज जैसे कि मैं इसमें सर्च कर रहा हूं डायबिटीज। जब मैंने डायबिटीज एंटर किया तो उसमें नजर आई मुझे काफी सारी ऑप्शंस। ये वो ऑप्शंस हैं जो कि पॉपुलर टर्म्स हैं जो इस टॉपिक से रिलेटेड सर्च होती हैं। इसके बाद मैं चला जाता हूं डायबिटीज कंट्रोल टिप्स में। डायबिटीज कंट्रोल टिप्स को सेलेक्ट कर लेता हूं। इससे पहले आपको एक एक्सटेंशन चाहिए विड आईक्यू के नाम से, ये जरूर इंस्टॉल रखें और इसके ऊपर अपना अकाउंट बनाकर इसको लिंक करें, क्योंकि जब आप ये लिंक करते हैं तो जैसे कि आपको स्क्रीन पे शो हो रहा है कि जो मेरा कीवर्ड था डायबिटीज कंट्रोल टिप्स, तो ये आपको बता रहा है राइट साइड पर कि इसके ऊपर वॉल्यूम कितना है और कंपटीशन कितना है। अप्रोक्सीमेटली 50% को टच कर रही है दोनों चीजें। इसमें आपने ये ख्याल रखना है कि वॉल्यूम तो ज्यादा होना चाहिए पर कंपटीशन थोड़ा कम होना चाहिए अगर आप मेन पेज पे रैंक करना चाहते हैं। पर यह जरूरी नहीं है, क्योंकि हम इस वीडियो में आगे भी डिस्कस करेंगे जिसमें आपको और टेक्निक्स बताई जाएंगी कि इसका ख्याल कैसे आपके लिए आसानियां पैदा कर सकता है इस टूल को यूज करते हुए। स्टेप थ्री में आपने हमेशा ऑप्टिमाइजेशन और प्लानिंग पे गौर रखना है। मतलब आपने ऐसे नहीं वीडियो बना देनी कि आपने कोई कीवर्ड सेलेक्ट किया और उसके ऊपर जितनी इन्फॉर्मेशन ऑलरेडी लोग दे रहे हैं उसी को घुमा फिरा के अपनी वीडियो में भी एक्सप्लेन कर दिया। आपकी वीडियो सुपर इंगेजिंग होनी चाहिए, यानी कि जब आपका विजिटर आपकी वीडियो पर आए तो वो उसको क्लोज करने के लिए कम से कम इतना टाइम जरूर देखे जाए जो कि आपको एक हैंडसम वॉच टाइम मिलता है। जब आप अपना टॉपिक डिसाइड कर लेते हैं, वीडियो का टाइटल डिसाइड कर लेते हैं, तो उसकी स्क्रिप्टिंग जरूर करें, उसकी आउटलाइन जरूर बनाएं और उसमें वो तमाम फैक्टर गौर से देखें जो ऑलरेडी लोग उस कीवर्ड पर रैंक कर रहे हैं, वो किस तरह की इंफॉर्मेशन दे रहे हैं, आप उससे एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दें। और डेफिनेटली आपका एडिटिंग स्टाइल मैटर करता है यहाँ पर कि आप कितनी जल्दी और किस तरह से वो चीजें प्रेजेंट करेंगे कि आपका विजिटर वो वीडियो छोड़ के ना जा सके। और अपने उस टॉपिक को हर डिटेल को कवर करने की कोशिश करनी है इन मिनिमम टाइम, ताकि यूजर को लगे कि वो कुछ गेन कर रहा है और आप उसको एक एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दे रहे हैं। स्टेप फोर में आपने ऑप्टिमाइज करना है, आपने अपनी वीडियोस का एसईओ करना है, जिसमें आता है टाइटल, डिस्क्रिप्शन और आपके टैग। सबसे पहले बात करते हैं टाइटल की। आपका कीवर्ड है, जैसे सपोज मैंने आपको एग्जांपल दी थी कि डायबिटीज कंट्रोल टिप्स की, तो आपका ये मेन कीवर्ड है, इसको आपने एक दफा टाइटल में जरूर यूज करना है। उसके अलावा यही कीवर्ड दो से तीन दफा डिस्क्रिप्शन में भी यूज होगा और यही मेन कीवर्ड होगा। तो जब आप अपने टैग्स देंगे तो सबसे पहले इस कीवर्ड को जरूर प्लेस करना है अपने टैग्स के टॉप में, उसके बाद बाकी टैग्स आपने उसके अंदर मेंशन करने हैं। उसके अलावा एक रिसर्च दी गई जिसमें इमोशनली टाइटल को भी फोकस किया गया। ये इमोशनली टाइटल क्या होते हैं? Suppose fast, proof, quick, free crazy, amazing और इफेक्टिव जैसे वर्ड्स में आते हैं। ये वर्ड जब आप यूज करते हैं तो आप एक एक्स्ट्रा अटेंशन मिलती है आपके वीडियो के टाइटल को। उसके बाद आप वही कीवर्ड YouTube पर सर्च करेंगे और उसमें देखेंगे कि ऑलरेडी टॉप टू थ्री वीडियोस को आप ओपन करेंगे। अगर आपने वीडियो आईक्यू इंस्टॉल कर रखा होगा तो वीड आईक्यू आपको बताएगा इन वीडियोस ने कौन कौन से टैग्स यूज किए हुए हैं। वही टैग्स जो आपकी वीडियो से रेलिवेंट भी होंगे वो आप वहां से कॉपी करेंगे या उन्हीं कीवर्ड्स को, उन टैग्स को आप अपने टैग्स में भी यूज करेंगे। इससे फायदा ये होता है कि सबसे पहली वीडियोस आपकी सजेस्टेड वीडियोस में आ जाती है और आपके रैंक करने के चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं सर्च में भी। स्टेप फाइव में हम बात करेंगे कमेंट्स कैसे बेनिफिशियल हो सकते हैं आपकी चैनल की रैंकिंग के लिए और कमेंट्स कैसे ले सकते हैं आप। कमेंट्स लेने का बेहतरीन तरीका यह है कि आप अपने वीडियो के एंड पर एक क्वेश्चंस अपनी ऑडियंस को दें। सपोज जैसे कि हमने डायबिटीज की बात कर रहे हैं तो अगर आप पाँच से दस टिप्स बता रहे हैं डायबिटीज को कंट्रोल करने के लिए तो अपने यूजर से पूछें कि इनमें से कौन सी टिप आपको अच्छी लग रही है या उस टिप के बारे में कोई एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन देना चाहते हैं तो वो कॉमेंट में जरूर प्लेस करें। आपका यूजर सोचना नहीं चाहता, वो लिखना चाहता है। उसको क्वेश्चन पूछेंगे तो वो आंसर देगा, नहीं तो वो कोई जवाब नहीं देगा। और जब भी आपने वीडियो अपनी पब्लिश करनी है तो आपने वीडियो से एक या दो दिन पहले जितने भी कमेंट्स आपकी ओल्ड वीडियोस पे आए हुए हैं उसका रिप्लाई जरूर करें। इसका भी बेनिफिट आपको फ्यूचर की वीडियोस में और चैनल की ग्रोथ में मदद करता है। स्टेप सिक्स में हम बात करेंगे कैसे ज़्यादा सब्सक्राइबर लिए जा सकते हैं। इस बात को याद रखना है आपने कि हमेशा क्वालिटी पे फोकस करना है, क्वांटिटी पे बिल्कुल नहीं करना है। लोग कहेंगे कि बहुत ज़्यादा काम करो, ज़्यादा अपलोड्स करो तभी ज़्यादा सब्सक्राइबर आएंगे, पर यह ज़रूरी नहीं है। YouTube पे हर मिनट में 400 आवर्स का कंटेंट अपलोड हो रहा है, तो इस चीज़ से अंदाज़ा लगाएं कि हमेशा क्वालिटी ही काम करेगी, क्वांटिटी बिल्कुल नहीं करेगी। तो दुनिया को चाहिए ज़्यादा क्वालिटी वाली वीडियोस, ना कि ज़्यादा क्वांटिटी वाली। इसकी एग्जांपल ऐसी है कि इस चैनल में जिसका स्टैट्स मैं आपके साथ ऑलरेडी शेयर कर चुका हूं, उसमें 285 वीडियोस अपलोड हुई हुई हैं जो इसको लेके गई हैं 68,500 सब्सक्राइबर तक। इसके मुकाबले में एक और चैनल पे सिर्फ 114 वीडियोस अपलोड हुई हैं जो अप्रॉक्सीमेटली उसके सब्सक्राइबर को 77,000 पे ले गई हैं। इसके अलावा एक और चैनल जिसकी एग्जांपल आप सुन के वाकई शौक होंगे, जून्स किचन के सब्सक्राइबर अप्रॉक्सीमेटली 4.5 मिलियन पर पहुंच गए हैं और इसने सिर्फ 29 वीडियोस अपलोड की हैं। किसी को भी ये जानना जरूरी नहीं है कि आप कितना अपडेट करते हैं, उनको अपनी इन्फॉर्मेशन चाहिए। अगर उनको उससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मिलेगी तो आपको सब्सक्राइब कर देंगे। और सबसे बेस्ट तरीका सब्सक्राइबर लेने का ये है कि जब भी आप हमेशा अपनी वीडियो के एंड पर एंड स्क्रीन जरूर यूज करें, क्योंकि एंड स्क्रीन में आप अपने सब्सक्राइबर का बैज भी दिखा रहे होते हैं और साथ नेक्स्ट वीडियोस भी दिखा रहे होते हैं। इस नेक्स्ट वीडियोस का फायदा कैसे होता है आपको, ये भी मैं आने वाले स्टेप्स में एक्सप्लेन करूंगा, पर यहां से जरूर आप सब्सक्राइबर गेन करते हैं। उसके बाद बात करते हैं कि सेशन टाइम को कैसे इंक्रीज किया जा सकता है। स्टेप सेवन में जब आपके पास एक यूजर आ जाता है, आपकी किसी वीडियो पे आ जाता है, तो कितने टाइम तक वो आपके चैनल पर या आपके चैनल की वीडियोस पर रहता है, ये जितना ज्यादा होगा इसका बेनिफिट आपको जरूर मिलेगा। इसका बेस्ट तरीका ये है कि एंड स्क्रीन पर आपने हमेशा अपनी अदर वीडियोस को टैग जरूर करना है, अपनी अदर वीडियोस को लिंक जरूर करना है, क्योंकि जब वो आपके ही वीडियो को वॉच कर रहा होगा और खत्म होने के बाद उससे रिलेटेड वीडियो पर जब स्विच करेगा तो वो सारा वॉच टाइम आपके चैनल के वॉच टाइम को और सेशन टाइम को इंक्रीज कर रहा होगा। उसके अलावा प्लेलिस्ट जरूर बनानी है और हर प्लेलिस्ट में चार से पांच वीडियोस कम से कम होनी चाहिए। प्लेलिस्ट का फायदा ये होता है जब आपकी एक वीडियो को यूजर प्ले कर देता है तो आपकी नेक्स्ट वीडियो ऑटोमेटिकली प्ले पे लग जाती है, उससे भी आपको बहुत अच्छा सेशन टाइम मिल रहा होता है। ऑडियंस रिटेन करने का तरीका, कार्ड्स के ऑप्शन भी आप हर वीडियो को जब एडिट करते हैं तो उसके साइड पे आपको मिल जाती है, उसमें भी अपनी वही वीडियो जो उससे रेलिवेंसी रख सकती हैं उसको आप लिंक करेंगे। उसके अलावा कमेंट जरूर करवाने हैं, इसकी इंपॉर्टेंस भी मैं आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूं। उसके अलावा सेशन वॉच टाइम मेंटेन करने का आइडियल तरीका यह है कि आप कम्युनिटी वेबसाइट्स पर जाएं, सपोज कोरा, फेसबुक या बड़े-बड़े ग्रुप्स में जहां पर भी आपके वीडियो से टाइटल से रिलेटेड चीजें सर्च हो रही हैं वहां अपना वीडियो का टाइटल डालें। उससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन अगर लोग पूछ रहे हैं तो उसके रिप्लाई में जाकर कुछ लाइंस लिखें और अपने वीडियो को एम्बेड कर दें। कोरा भी आपको ये फैसिलिटी देता है और बहुत सारे फोरम्स भी आपको ये फैसिलिटी देते हैं। वहां से भी जब विजिटर आएगा तो वो मैक्सिमम वॉच टाइम आपको देके जाएगा, क्योंकि जब आप यूजर को टेक्स्ट के बजाय वीडियो में कोई बात समझा रहे होते हैं तो उसका रिटेनिंग टाइम बहुत ज्यादा होता है। ऑडियंस रिटेंशन ये होती है कि जैसे आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा है कि एवरेज वॉच टाइम कितने परसेंटेज में आपको दिखा रहा है। इस चैनल के स्टैट में आपको शो हो रहा है अप्रोक्सीमेटली 50 टू 55%, यानी कि अगर वीडियो दो मिनट की है और उसने एक मिनट वॉच कर लिया है तो इसका मतलब है कि 50% आपकी ऑडियंस रिटेन हो रही है आपकी वीडियो के ऊपर। और ऑडियंस रिटेन करने का भी तरीका यही है कि आप जब एंड स्क्रीन में अपनी कोई और वीडियो लिंक कर रहे हैं ताकि यूजर उस वीडियो के बाद दूसरी वीडियो पे चला जाए, इसी तरह आप प्लेलिस्ट भी उसके अंदर लिंक कर सकते हैं। अगर आपकी प्लेलिस्ट भी उसी वीडियो से रेलिवेंट है तो वो आपकी एक वीडियो की जगह फोर टू फाइव वीडियोस देख कर जाएगा। इससे आपके वीडियो के रिटेंशन के चांसेस और ऑडियंस रिटेंशन भी बहुत ज्यादा बूस्ट हो जाती है। इसका डायरेक्टली बेनिफिट आपकी वीडियो की पोजीशंस के इंप्रूवमेंट के शक्ल में आपको मिलता है। और प्लेलिस्ट का टाइटल भी आपने बहुत ध्यान से डिसाइड करना है, उसके लिए भी वही सेम टेक्निक अप्लाई करनी है जो वीडियो के टाइटल्स के लिए अप्लाई करनी है। उसके अलावा सब्सक्राइबर और कमेंट लेने का बेहतरीन तरीका है कि आप जब भी अपना टाइटल डिसाइड करें तो उसको एक दफा गूगल में जरूर सर्च कर लें। गूगल में सर्च करके आपको वहां पर यूट्यूब की वीडियोस भी नजर आ रही होती हैं। 82% सर्चेज में गूगल यूट्यूब वीडियोस की प्लेस रखी हुई है। अगर आप गूगल में आना चाहते हैं तो अपने टाइटल को पहले गूगल में सर्च करके देख लें कि ऑलरेडी कोई वीडियो रैंक हो रही है वहां या नहीं। अगर वो नहीं हो रही तो आपको टाइटल में थोड़ी मॉडिफिकेशन करनी पड़ेगी, नहीं तो आप वही टाइटल बनाएं, आप भी यूट्यूब के सर्च इंजन से बेनिफिट लेंगे ही, पर गूगल से भी आपको बेनिफिट हासिल हो रहा होगा। आप कैसे यूजर को रिटेन कर सकते हैं थ्रू कार्ड्स। आपने चैनल की हिस्ट्री में जाएंगे और वहां जाके देखेंगे कौन सी वीडियो सबसे ज्यादा वॉच टाइम दे रही है आपको। जो यूजर आपको 50 टू 60% वीडियो वॉच कर रहे हैं, आपकी कोई स्पेसिफिक वीडियो वॉच कर रहे हैं, उसी वीडियो को आप अपने कार्ड्स में लिंक करेंगे। यही प्रैक्टिस आप एंड स्क्रीन में भी अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि पॉपुलर वीडियोस आप समझते हैं कि वो पॉपुलर हो सकती है, पर आपकी हर वीडियो पॉपुलर नहीं होती। कुछ स्पेसिफिक वीडियोज होती हैं जो आपको मैक्सिमम रिजल्ट दे रही होती हैं, उन्हीं को आपने इस मकसद के लिए इस्तेमाल करना है। उसके बाद फेसबुक और सोशल नेटवर्क कैसे आपको बेनिफिट दे सकते हैं। जब भी आप कोई वीडियो बनाते हैं, सपोज फोर टू फाइव मिनट की आप वीडियो बना रहे हैं तो उसका एक promo type thirty to one minute का जरूर बनाएं और उस प्रोमो को आप फेसबुक पे भी अपलोड कर सकते हैं, यूट्यूब या लिंक्डइन या किसी भी सोशल प्लेटफॉर्म में अपलोड कर सकते हैं। और उस वीडियो के एंड पे आप ये जरूर मैसेज देंगे, अगर यूजर फुल वीडियो देखना चाहता है तो कमेंट में दिए हुए लिंक को क्लिक कर लें या टाइटल में दिए हुए लिंक को क्लिक करके यूट्यूब की वीडियो पर रीडायरेक्ट करें। उससे भी बहुत अच्छे बेनिफिट्स लिए हैं मैंने। स्टेप नाइन में हम बात कर रहे हैं कि सजेस्टेड वीडियो कैसे इंपॉर्टेंस रखती हैं। वीडियो आपकी सर्च में से भी रिजल्ट्स आती हैं, पर मोस्ट ऑफ द टाइम आपका यूजर आपकी नई वीडियो सजेस्टेड वीडियोस में से ही रीडायरेक्ट हो रहा होता है। 60% ऑडियंस सजेस्टेड वीडियोस को देखती हैं। जब आप इन सारे फैक्टर्स को अप्लाई कर देते हैं अपनी वीडियोस के ऊपर, आपकी सजेस्टेड वीडियो में पोजीशन इंप्रूव होती जाती है और आप जब आप टॉप वन में आ जाते हैं तो उसमें से जो आपको व्यूज मिलते हैं वो आपको मेन सर्च से भी कभी कभार ज्यादा आगे चले जाते हैं। इस तरह मेरे चैनल में जब मैंने स्टार्ट किया था तो हमेशा सजेस्टेड वीडियो को फोकस किया था और इस चैनल ने जब वो सजेस्टेड वीडियो को क्रॉस कर लिया तो अब अगर आप ये एनालिटिक्स देखें तो इसमें आपको नजर आएगा कि most of the traffic YouTube search से आ रही है। तो पहले आपकी वीडियो सजेस्टेड वीडियोस में आती है और उसके बाद सर्च में मल्टीपल कीवर्ड्स में आपकी रैंकिंग इंप्रूव हो जाती है। अपने वीडियोस में विजुअल्स डालें, एनिमेशन डालें, बहुत अच्छा म्यूजिक, एंगेजिंग म्यूजिक के साथ अपनी वीडियो जरूर बनाया करें। उसके बाद थंबनेल की भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। थंबनेल आप देख सकते हैं अपने सराउंडिंग में, अगर आपको टाइटल सेलेक्ट करते हैं तो उसमें किस टाइप के थंबनेल बना रहे हैं। अगर आप एडिटिंग नहीं जानते हैं तो कैनवा और स्नैपा जैसे प्लेटफॉर्म को यूज करके आप अपनी वीडियो का अच्छा थंबनेल डिजाइन कर सकते हैं और वो थंबनेल भी जिसको आप कम्पीट करना जा रहे हैं उससे अच्छा होना चाहिए। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग कि कौन सा आइडियल टाइम होता है आपके चैनल पे पब्लिश करने के लिए। वीक डेज में ये टाइम दिन 12 बजे से लेकर शाम 4 बजे तक का होता है। उसके अलावा वीकेंड में यही टाइम शाम 9 बजे से लेकर रात 11 बजे तक का होता है। आपने जब कंटेंट अपना अपडेट करना है तो इन्हीं टाइमिंग में कोशिश करनी है कि अपडेट हो, इससे आपके व्यूज भी ज्यादा मिलेंगे और सब्सक्राइबर के चांसेस भी बढ़ जाएंगे। और आखिर में जो लोग मुझे मैसेज करते हैं कि जी हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें या हमारे वीडियो को शेयर कर दें, तो ये बात याद रखिएगा कि हमेशा रेलिवेंट चीज रेलिवेंट बंदा ही शेयर करेगा तो उसका बेनिफिट होगा। मेरे सब्सक्राइब करने से या मेरे साथ और 10 लोग सब्सक्राइब करने से उसका बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा। शर्त यह है कि आपकी वीडियो उन कैटेगरीज में, उन कीवर्ड्स में या तो सजेस्टेड वीडियो में आए या फिर टॉप सर्च में आए। मैंने अपनी कुछ दिन पहले वीडियो बनाई और मैंने यही सारी चीज़ें अप्लाई की, उससे मेरी वीडियो टॉप थ्री में रैंक हो गई। ये सारी चीज़ें आप भी अप्लाई कर सकते हैं और आप भी सेम रिजल्ट ले सकते हैं। सिर्फ आपको करना यह है कि अपनी टॉपिक से रिलेटेड ही रहना है और उससे रिलेटेड ही वीडियोस बनानी है और अपने कंपेटिटर की टाइटल, डिस्क्रिप्शन और टैग्स को जरूर फोकस रखना है। ये थी आज की इन्फॉर्मेशनल वीडियो। इसके अलावा आप किसी क्वेश्चन का आंसर जानना चाहते हैं तो आप कमेंट में अपना कमेंट जरूर प्लेस करें ताकि मैं उसको नेक्स्ट वीडियोस में आपको रिप्लाई दे सकूं। या अगर मैं समझता हूं कि उसका रिप्लाई फौरन देना चाहिए तो मैं अपनी स्टोरीज में और कमेंट्स में उसका रिप्लाई फौरन देता हूं। इसके अलावा अपने दोस्तों को टैग जरूर करें जो भी अपने चैनल को लेकर स्ट्रगल कर रहे हैं। जाने से पहले जरूर चेक कर लें कि youtube channel आपने सब्सक्राइब किया हुआ है और फेसबुक पेज फॉलो किया हुआ है। उसके अलावा आप इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, वहां पर भी मैं आपके डेली क्वेश्चंस के आंसर दे रहा होता हूं। That's all for today. Thank you very much. Have a nice day.